करां शुरू थल्ले रोडाना पाण सतना तनवाहि गुरू साहिब जीयो ज्यान त्यान किछ कर्म न जाना सार न जाना तेरी सब ते वड़ा सत गुर्णानिक जिन कल राखी मेरी डंडवत बंदन अनिकबार सर्व कलाशमराथ डोलन ते राखो प्रभू नानिक देकारहत सतना तनवाहि गुरू साहिब जीयो शलोक महला पहला पड़ गड़ी लदी एह पड़ पड़ परियह साथ पड़ पड़ बेड़ी पाई एह पड़ पड़ गड़ियह खात पड़ियह जेते बर्स बर्स पड़ियह जेते मास पड़ियह जेते आरजा पड़ियह जेते सास नानिक लेख एक गाल होर हौ मैं चखना चाख नानिक लेख एक गाल होर हौ मैं चखना चाख वाह गुरुजी का खालशा वाह गुरुजी की फते परम सनमान योग सत्गुरु गुरु गरंत साहिब महाराज हाजूर दी किर्पादा सदका पिछले काफी समेतों पीटीशी चैनल वलो जो रोजाना सुबा गुर्मत ग्यान दे नाहेट शब्द विचार गुर्मत दी विचार संगत तक पहुंचाई जान दी खै उस लड़ी दे अधीन अज कल आसा की वार दी लड़ी वार पौडियां समेत शलोकांदे आप जी देश परदेश विच बैठे विचार सर्वन का रहे खो अज नौमी पौडी दी इस नाल आएखोई दो शलोकांदी विचार प्राराम भौनी खै इस नौमी पौडी नाल पहला जो शलोक दर्जिक है इस दापाट गुरू किरपा नाल आप जी ने सर्वन कीता है एश लोक हजूर ने उन्हा लोगां वास्ते विचेश करके उचारन कीता जिन्हा ने अपनी जिन्दगीच मेंट करके तलीम, इलम, विद्या, नौलज बहुत कुछ हासल कीता उन्हा ने इन्ही को मेंट कीती कि उन्हा दे पड़े होई गरंथां दियां, किताबां दियां, बैल गडियां, परियां गियां उन्हा ने इन्हें गरंथ पड़े, कितेवी जान देने, उन्टा उपर, खच्रा उपर, गरंथ लद के ले जान देने उन्हा दे पड़े होई गरंथ, सच एवे, कि दर्या पार कर लगयां, बैडियां परपर के गरंथां दियां, ना लेके जान देने उन्हां दे करांदे तैखाने ओवी पढ़ियां हुईयां किताबां ते गरंथानल परेने इन्ही विद्या इन्ही तलीम नाकोल ते मेंद कितने की ते जितनी परमात्मा ने जिन्दगी बख्षी सारी उमर उन्हां ने विद्या पढ़ी जिन्हें जिन्दगी दे साल सन हर बर्स अपने जीवन दा उन्हां ने विद्या नू समर्पत किता हर मिखिना उन्हां ने विद्या दा अभियास किता विद्या इकठी कर दे रखे हजूर दे मुताबक जितने सवास बंदे लेंदे संग एक सवास वी विद्या दे अभियास पठन पाठन तो बिड़ा खाली नी जान देंदे इना जिन्दगी च अभियास कीता हुए इनने गरंत बो गिंती विच पड़े खोन पर गुरु नानक सहब ने इस सलोक विच अखीरली तोक विच एतात निचोड अपना गुर्मत दा नजरिया पेश कीता ओ हजूर दे अमरत बच्चन ने इस शलोक विच सत्गुरा ने फरमाया कहने लगे पड़ी है जेती आरजा पड़ी है जेते सास नानक लेख है एक गल इदापाव अर्थ तानगुरु नानक सहब फरमा रहे ने तुँ विदवान खै तुँ शूजवान खै पर एक गल अप आत्मा दे दरते लेखे विच पहनी है बाकी जितनी तु नौल जितनी विद्या जितना ग्यान ही कठा कर लें जे ओ ग्यान सिर्फ खौमें दे परगटावे ली है जे कर ओ ग्यान सिर्फ दूसरे नो खरान दे ली है जे कर ओ ग्यान संसार दे लोगां विच आपने आपनो परतिष्ट साबद करनवास देख है सत्गुरु के ने नाम तो बिणा सिम्रन तो बिणा एक परमेशवर्दी याद तो बिणा जितनिया वी गला ने विद्या दिया यू समझो ओ खौमें देविच चाक मारना है फजूल बोलना है एह हजूर ने अजदे शलोक्च सानु दरसाया जो मैं संखेप जया आप जी दे सानुख अर्ज कीता है गुरु का रदे अंदर तलीम दी विद्या दी बहुत वड़ी था दिती गे क्योंके जदो असी शिरी गुरु गरन सहब दापाठ करने ते किनिया पाशामा ने जेडिया शिरी गुरु गरन सहब दे विच गुर्म की लिपी राई हजूर ने दर्ज कीतिया जिमें असी सब तो पुरातन संस्कृत है शिरी गुरु गरन सहब दी बानी विच हजूर ने गुर्म की लिपी राई संस्कृत पाखावी दर्ज कीती है जिवेंसी शब्द पढ़ने परमाद पुरुख मनोपमंग सात आद पाव रतंग ओ हजूर ने संस्कृती दा शब्द उनु गुर्म की लिपी विच दर्ज कीता हजूर ने बानी विच फार्सी लफज फार्सी शब्दां दी भी बहुत वर्तों कीती जिवेंसी हजूर दा ए बोल तिरंग लाग दा पहला शब्द पढ़ने खां के यक अर्ज गुफ्तम पेश्तो दर्गोश कुन करतार हका कबीर करीमतों बे एव परवदगार दुनिया मुकामे फानी तहकीक दिलदानी ए नरूल फार्सी है हजूर ने उस पाखानुमी गुर्म की लिपी विच दर्ज कीता जिवेंसी मराठी दे शब्द पढ़ने खा हजूर दी अमर्त बानिच पगत नाम देव जी दा अमर्त बोल पहल पुरिये पुंडर कवना तांचे खंसा सगले जना क्रिशना ते जानाओ हर हर नाचनती नाचना मराठी नूँ थांद देगी लेंदी नूँ बहुत थांद देगी असी डखने पढ़ने या जिमें हजूर ने फुर्माया के तू चौँ सजन मेडिया डेई सिस उतार नैन मेखेंजे तरस दे कद पसीं दीदार मेरे कैन तो मुराद एवे के शिरी गुरू गरंत सहब दी अमर्त बानीच अनेकाई पाशामा ने जिनानू हजूर ने गुर्म की लिपी दे सुंदर अक्रां दे विच शमो के इस मानवता दी अगवाई वास्ते रख देता इस तो कैन तो पाव एशी के गुरू कार अंदर विद्या दी बहुत वड़ी थांख है इस शलोक दे अर्थ पाच वाचन लगें सब तो पहला इस गाल नो याद रखिए के गुर्मक गुर्मत तलीम दी वरोदी नखी गुर्मत जेडिये उस संसार दा ग्यान इकठा करन दे वरोद विच नहीं पर गुर्मत इस गालते जोर देंदी खे के सिर्फ दिमागी ग्यान कठा कर लेना बोध कतल दी नौलज इकठी हो जानी पर जेकर उसनों अपनी जिद्गी विच अपनाया नहै क्योंकि एते सारा शबद चल रहा है अद्हात्मकता देनाल क्योंकि नानक लेक है एक गल जे किसे नौ vibes दा ग्यान खे सिमर्तिः दा ग्यान खे पुराण दा ग्यान ग्यान खे अठारा पुराणा बारे पता है खाट शास्त्री है छे शास्त्रां दा ग्यान है जेकर किसे नो कुरान जड़ी जबानी कंट है जेकर कोई बाइबल बारे चंगी तरह जान रिया है मैं अर्ज करां जेकर कोई इनसान धंपद बोध माद दे गरंदा विदवान उस गरंद बारे बड़ी जान करी रख दे इवन के जेकर कोई विदवान शिरी गुरु गरंद सहीब जीदी बाणी दा पठन पाठन कर दे पाई गुर्दा सहीब दी रचना पड़ दे पाई नंदलाल सहीब जीदियां रचना माँ पड़ दे गुर्मत न जुडे कोई साहित नू ओ अपनी जिन्दगी विच बहुत जादा पड़ चोल दाए पठन पाठन करदाए पर एनी तलीम एना ग्यान एनी नौलज जानकारी दिमागी तौरते बंदे नू है पर जेकर उसनू अपनी जिन्दगी विच जो पड़े है उनू अमली रूपच करनी रूपच यू कहल हमां के अपनी जिन्दगी विच ओदे मताबक जीवन नू निटा लेया सिर्व उस शब्द नू चाक लड़ाई दा कारन बैस मुबैसे दा कारन किसे दूजे नू नीमे दखान दा कारन बनाया ति मिरा ख्याल इसा नू दिड़ कर लेना चाहिदा है के गुरू नानक सहब दा इबोल उत्थे भी तुकेगा के नानक लिख है एक गल गोर खों मैं चखना चाह बिंती करांगा के गुरू कर अंदर सब तो पहला सी देखिए कैसी पड़ाई केस तलीम नू सविकार कीता गया क्योंके एवी एक हंकार है जदो इनसान कोल तानबाउ तुम दै तानदा भी अपना हंकार है सच एवे जदो इनसान कोल शक्ती बल ताकत उंदी ये ताकत दा भी अपना हंकार है जदो इन्सान दे कोल आपां देखने का के संसार दे अंदर कोई वी शक्ती, कोई वी बाल, कोई वी ताकत इसनो प्रापत खुंदी खे ते इन्सान उस ताकत नो उस बाल नो उदा उनो अपना हंकार खुंदा खे इसे तरह जिमें दास ने अर्ज कीती के तान दा अपना हंकार खे, शक्ती दा अपना हंकार खे, पद्वी दा अपना हंकार खे, जोबन दा अपना हंकार खे, लोकां विच उच्ची थां बिनान दा अपना हंकार हे सच एवे के जिमें दुनियावी पदार्थां दा गुना दा आंकार इंसान दे अंदर नो टिकन नी देंदा इन बिन एसे तरही जदो कोई बंदा विद्धिया पड़के इस गालविच परविर्त हो जानदा है के मेरे तो वद किसे को ग्यान नखी मेरे तो वद किसे को नालज नखी गुरू सहब किने एवी उसे तरह दा ही दोश है जिमें एक ताकत दा तान दा सुन्दरता दा सुहपन दा शक्ती दा बल दा खंकार है गुरु साहिब जी ने खास करके बानीच एक बचनक है पगतरवधास है महराज जी दा ओदे विच उना ने कुछ उना लोगां दा जिकर कीता है जिनना दे कोल सच मुछ गुन बहुत जादा है जिमें उना ने जिकर कीता कि कोई इनसान पढ़के केंदा है मेरे तो वड़ा कभी कोई ने की कोई इनसान केंदा है कि मेरे तो वड़ा विदवान पंड़त कोई ने की कोई ये शब्द केंदा है कि मेरे तो वड़ जोगी कोई ने की कोई लफ़ वर्दा मेरे तो वद सन्यासी कोई नखी पर महराज जी ने क्या कि जे ए चंगे गुणवी खौमे वाल परविर्थ कर दे पैने ते चेते रखी इस गुणा नाल इस खौमे नाल तेरे अंदर ओई दोश जेड़ा दोश संसार दी पदारत कहौमे वेच खे हजूर दे अमर्त बोलने के खाम बाड काब कुलीन खाम पंडित खाम जोगी सन्यासी ग्यानी गुणी सूर हम दाते ए बुद कबना नासी हुन देखो जिनने लफज ने एदे विच कोई अपमान जनक शबदावली ने की सारे परतिष्ट लोकांदे नाल सबंदत ने जिमेंसी पढ़ने खाम के महान कभी खाम मेरी कोल खै मैं पंडित खाम मैं विदवान खाम मेरे कैन तो मुराद है के जे असी चंगे गरंथा दा वी पठन पाठन करके उनानों विचार के सिर्व ओ लफज अपनी खंगतानल जोड रहे हैं मैं सब तो वड़ा ते उनुमी साहिब के ने नानक लेख एक गाल खोर खो मैं चखना चाख जे तेरे कुल सिमर ने बंदगी नखी बस एक गाल की लेखे विच पहनी का नाम बाकी ता सब गुर्देव के ने चाकमारन वाली बाद खें आओ कशी गुरु नानक साहिब जी दे जीवन ची देख ली पामा मैं इसनों साखी रूप च अर्ज नहीं करांगा पर तवारीख ने कुछ ऐसीयां कटना वासां भीयाने जिनना दा सबंद अतिहास नल खिस्ट्री नल तवारीख नल खें पर ओ साखी केवल परदानता नहीं उते शबद दी परदानता खें असी सारे एच चंगी तरह जानने खां के गुरु नानक साहिब जी दी अमरत रचना गुरु गरंद साहिब दे विच पटी रूप दे विच संबाली होई खें याद रखें असी नौम परमातमा दा नाम लेखेच नहीं सिमरन तेरे कोल नहीं ते बाकी कोई गलते जी लेखेच नहीं आएगी पटी गुरु देव दी आसा राग पढ़ने खां मैं ओदे विच विच एक अर्ज करनी चानना उस पटी दियां अर रहाओ दियां तु कां पढ़ो दूशरा सिरी र पास पढ़न वास्ते पेजिया पांदे वा पास उनना नू तलीम लेन ली पिता बाबा कालू सहब जी लेके गये उस वक्त पांदे ने हजूर नू बहुत प्यार की था सत्गुरु जीनू पटी फटी लिखन वास्ते दिती चलो बानीच ए लफ़ गुरु देव ने पटी लिखी ही वरतियाख है पर असिक लफ़ वरदे सा फटी लिखने हजूर सचे पाद्दिसा माहराज जीनू पांदे ने पढ़ाना शुरू किता है। मैं तो आड़े तो पुछना चानना मां के इस पड़ाईदा फैदा की होवेगा एदा मेरी जिंदगी विच की में नू लाब होवेगा सचे पाथशा जी ने उत्थे बड़े प्यारे बचन कहे कहन लगे के देखनानक माराजी ने जदो शब्द कहे ये प्यारे पांदे ने उत्थे ता करें लगे देखनानक जे तु आज ए पढ़ जाएंगा दरजा बदरजा तु अगे पढ़ाई करी जाएंगा तेनों लेखा पता कर्णदी जा चा जाएगी महराज किनने फिर किन्दा फिर तुषी है साब किताब विच माहिर हो जाओगे महराज किन्दा फिर किन्दा फिर तुषी जिवें तौड़े पिता जी आत सतकारत पद्वी तेने जिड़े लोखे लेखे जोखे विच माहर ने तुसी उस पद्वी तक पहुंच जाओगे महराज जी ने क्या फिर की हो वेगा कहने लगा फिर तुसी इस विद्या दे राहीं बहुत सारी दौलतना मालो माल हो जाओगे महराज जी ने उते मुश्करा के कि शब्द क्या कहने लगे पांदा जी जे इन्नी साल लाके इन्नी तलीम लेके सिर्फ दुनिया दी दौलतना लगी मालो माल होना गए मैं इस लिखे नू इस पढ़ाई नू सविकार ने करदा पर मैं तो अनू कहांगा मैं पढ़नू तियार खां मैं तलीम लेनू तियार खां पर मैंनू एको जी लेखा एको जी पढ़ाई एको जी विद्या दे देओ जेस विद्या दी बदावलत मैं कल नू रब दी दरगा विच वी सुर्खरू हो के परवान हो जाँ अज पहला सवाल सी उसे पान देते सच एजे के अज कदी किसे ने धुनियावी तौरते विद्या लें देया एनी सोचया एदा रोखानियत विच मेंनू सेवा विच मेंनू परुपकार विच के नाकू पढ़ाखो वेगा मैं एक टाक्ष नहीं साड़े करांच सच एवे डॉक्टर दी डिगरी वाले बहुत जी मिलनगे साड़ी काउम च पर बहुत काट मिलनगे जेड़े बाहर दे इलाज कर देखो मन दे रोगानू चंगी तरह वाशना मादा भी इलाज कर सक देखो साड़े कुल बाहर दे ग्यानधियां कतामां पढ़ पड़के साड़े टरंक साड़े अटैची साड़े बैग सच मुचे उन न डिगरीयां दे परमान पतरान परे पहने परमें बिंटी करांगा के वी बाई 25 लाके जिनने एनिया डिगरियां हासल कीती हैं जे अजे तक उनु गुरु नानक दा जप भी चेते नी होया दो कड़ी बैठके सिम्रन नी कीता कदी आत्मक तौरते आपने आपे नु समझन दा यतन नी कीता कदी उने आपनी जिंदगी दे अंदर कदी आपने दिलवल चाती मारंदा यतन नी कीता ते फिर बाबे फरीद दे मताबक सिर्व ओ लतीफ अकल होके विदवान होके पढ़के लोकां दे बारे गी अउगन कठे करकर के काले लेख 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 रहा है इसे करके बाबा जी ने बाणी बाबा फरीज सहीब ने भी किया करने जे तेरे कुल तलीम है एना कुछ पढ़के भी तो अउगन कठे करी बैठाएं मैं कहांगा के पढ़ाई वाले सजना लोकां दे बारे लिखन तो पहला अपने मान दे बारे जरूर सोज बाबा साहिब दे बचन सी पढ़ने खां के फरीदा जे तू अकल लतीफ इस विच भी परमान टूकेगा नानक लेख है एक गल जे तू अकल लतीफ काले लेखना लेख आप निडे गिर्वान में सिर नीमा कर देख तू अपने गिर्वान विच चाती मार के देख सिर नीमा करके आपने आपे नू पढ़ चोल माराज जीने में फिर पर करन विच रहा के संसार दे तलीम विच असी माहर खां उस तलीम नाल दुनियावी तौरते मालो माल हो रहा पर मैं बिंती करांगा ओ गुरू के सिखो साब कुछ विद्यानल कमालोगे पर चेते रखे ओ रब दे कार विच ओई मालो माल है जिदे कुल परमातमादा नाम है माराज जी पांदे नू कहिंदे ने मिनू ओ लेखा ओ विद्या ओ तलीम दे जिदे नाल मैं साच मुछ राबदी दरगाविच लेखे तो छुट जाओ मैं बिंती करांगा ओ शब्द कह सिरी राग दा पांदे ने नमसकार हाथ जोड़ देते नानक मैं बहुत यानू पड़ाया पर अज तक मेरे ते कदी किसे ने प्रशन एक क्वश्चन ने स्वाल नी कीता मैं नू नी पता ओ केड़ी तलीम खे जे दे नाल अगे लेखे तो छुट जाईदा है साथ गुरू ने फिर उथे बचन कीते पांदा जी जे कर तो आनू पता नहीं आओ मैं दसनामा के रब्दे धर्दे लेखा के में निबढ़ जानदा है मैं ओश शब्द विच्चों आप जीनों कुछ को तुकां अर्ज करांगा उस विच गुरू देव ने क्या अपां कागज ते लिखिये फटी ते लिखिये पहला साड़े कुल कागज चाही दाख है उस तो बात साड़े कुल दवात चाही दीख है फिर साड़े कुल दवात विच शाई चाही दीख है उस शाई ना लिखन ले साड़े कुल कलम चाही दीख है उथे देखो माराज अंदर दा लिखा लिखन दी गल अपनी रचना चे बख्षिश कीती कैल लगे जिमें कोडे नू पी के तू शाई बणाना खे काने नू कड़के तू कलम बणाना खे कागज जा फटी दी वर्तो करने हथा दे ना लिखने आज अंदर दा लेखा लिखना खे जे लेखे विच गल पहजे क्योंकि जड़ा आईदा शलो के में अर्ज कीती पूरी दी पूरी साडी तवज्जों पूरे दा पूरा फॉक्स इस तोकते वे नानक लिख है एक गल खोर खौँ मैं चखना चाख हजूर ने उते पुरमाया कि जुमें कोडे पी के शाई त्यार किती जान दिए अपनी शरीर दा मो दे अधियास एनू पीश के शाई बना लाए जाल मो कास मासकार देखो अंदर दी तलीम के में आवे अगे लेखे के वे निबढ़ जान जेड़ा तेनू शरीर दा मो चमबड़े है अपनी शरीर नू पालना इनू खवाना इनू संबालना एदा रांग कैम रखना सकेन नू कैम रखना महराज के ने जेस जिनना तू शरीर दे मोच चमबड़े हैं जे एदू अद्दा समा तू बंदगी वाले पास से दे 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 इस मो नू साड मास कार मत कागद कर सार पाओ कलम प्रेम दी कलम बना चेत लखारी हता नलना लेख महराज के ने अपने चेत नू क्योनी तू राइटर बना देंदा लखारी बना पाओ कलम कर चेत लखारी अपनी मर्जीनल मत दी कागजते नी कुछ रिखी दा माराज किने पाओ कलम कर चित लखारी गुर पुछ लिख बिचार ते की लिख आगे लिखे वाली गल लिख नाम अपनी मत ते लिख तू परमात मादा नाम अगला शब्द सलाहा लिख उस नाम दी सलोता लिख जिन्हों आपाँ सिमर्न कहीं ने खाँ मैं फिर अर्ज करा एक है नाम एक है नाम दी सिफद एक नाम लिख उस दी शक्तिनों अपनी मत ते मेरी जिन्दगी दा अधार केवल नाम है जिमें सहीब ने फुरमाया के नानक कैकार केवल नाम लिख नाम सलाह लिख नाम दी सिब्द कर लिख अंत ना पारावार बस आई गल समझन वाली है के दुनिया दी तलीम लेके दावा मत कर मैं बहुत कुछ पढ़ गया अपनी मत दी कागज उते लिख दे के परीपूरन परम सिर्फ तेरी सिब्द कीति जासक दी ए गाल लेके जपाएगी ए दे तो बिना सब चखना चाक है लिख नाम सलाह लिख लिख अंतना पारावार बाबा ए लेखा लिख जान जित्थ है लेखा मंगी है तित्थ होई सच्चा निशान बाबा दारते हे मेरे वीर हे मेरे पाई आ लेखा लिखना जान जदो परमातमा दी दरगाच तेरे तो क्यों लेखा मंगे तेरे तो क्यों पुछे एस परवाने नू निशान दा अर्थ परवाना जेस मत उत्ते परमातमा दी सिफत दा सिमरन दा बंदगी दा लेखा लिखा गया ओथे ए परवाना दिखेगा ते र लेखा मंगिये तित्य होए सच्चा निशान उत्य सच्चा निशान बनेगा मैं अगली बिंती करां एथे चलो शैब ने रहाओ दी तुक्च क्या बाबा ए लेखा लिख जान जद्वशी गुर्देव दी पटी पड़नेगा उस वी ता माराज जी ने बकैदा कह देता के मैं तेनू ताँ विदवान मननागा मैं तेनू ताँ पड़या मननागा जे कर तूं प्रबूदी दरगा विच लेखा देखे सुर्करू हो जाए माराज जी दे अमरित बोलने असी हजूर दी पटी पड़नेगा मन काहे पूले मूड मना ओ मूर्ख मना किस पूले खेविच पै जाए गया जब लेखा देवें बीरा ओ मेरे वीरा जदो तू विदवान सजना प्रबूदी दरगा विच लेखा दे के चला गया फिर समझांगे वाकी तू पड़या मन काहे पूले मूर बना जब लेखा देवें बीरा तो पड़या फिर तिनू समझा जाएगा सच मुच तु महान विदवान है, मैं ठिक अर्ज करनी चाहाँगा, क्योंकि नेगटिव पक लेके, मैं केबल बात नहीं कर रहे हैं, मैं उस तो बाद अर्ज भी करनी चाहना, कि परमातमा दे कारविच, विद्या दी खौमेनू कोई था नहीं, नौलज दे खंकारनू कोई था नहीं, ग्यान दी अग्यान तानू, मैं लवज बरते हैं, ग्यान दी अग्यान ता इनू कोई था नहीं, उस परमातमा दे कारविच, पढ़िया होया ओई परमातमा दी याद भी जुड़दा है, एक मैं बिंती खोर करांगा बानी चाह, पाईकान सिंग नाभा, उना दा गुर्मत मारतन विच, जदो सी विद्या बुद्धी वाड़ा पर कर्म पढ़ने खा, मैंनो याद होना ने गाल लिखी सी, कि कोई शजन विद्वता लेके, मैं तान उस पुष्टक दा, उस इंदराज दा जिकर तान कीता है, मता किसे दे मन चाहे, कि मैं आपनी जबान तो कुड़त पर एक कोई शब्द कहन लगा, पाई सभ लिख देने, पाई कान सिंग जी, कि देने, कुछ लोग विद्या लेके, उस विद्या ना देश, कौम, समाज, ते इखलाक दी तबाई करना लग पें देने, कि देने, एक हो जए शैतान बन दे, ग्यान ही कठा कर लें देने, पर स कई वरी सच एवो देश कातक बन जान देने, विद्वान, कई वरी वो समाज कातक बन जान देने, विद्वान, विद्या में फिर अर्ज करा माडी नहीं, ओई विद्या जेडी अज सानू अरोशनी बिजली दे रिये, एवी ते विद्या दा चमतकार खे, अज कंप्यूट इस सारी विद्या दा चम्दकार है पर मैं अर्ज करां जित्थो तक विद्या मानवता दे पले ले समाज दे पले लियो सार्त खै चे तिर खे ओवी विद्या खै जिने एटम बांब परमानू बांब बनाये होए ने जड़ा एक बंब जेक ते जपां दी तरती ते नागा सा की हिरो शमा चल दे किन्नी वड़ी तबाई कर दे ते आज बंदे कुल उस तो कई गुणा ज्यादा मानवता दा कातक असला बंब एदे कोल पहने मैं अर्ज करांगा एक से पशुनू मारन वास्ते ता नखी असलच इ विद्या पढ़के अपनी ही जात दी तबाई दे ले मैं ताएं परमान दे लगा क्योंके गुरुबाणी ने एक चुसानू सुचेत कीता विद्या पढ़ी इन्ने वड़े वड़े कातक बंब बनाई बैठ है उकादे वास्ते अपनी ही आदम जात मानव जाती दी तबाई दा कारण बंड गेख देनो गुरु नानक सहीब दी भानी चो कैसे कमाल दा महराज जी ने एक उधारन दिता है जिस विश समझाया के जदो विद्या नू शैतानी बिर्तिनल की वर्द है उदो विद्या किन्नी को तबाई कारजान दीख है हजूर ने तेन परमान दिते ने अपनी रचना विच उस विच खास करके एक पशू दा एक पंची दा ते एक मनुख दा जिकर कीता गया है सत्गुरु किन्ने ए ज़रूरी नहीं के हड़ पड़े आखोया बंदा पलाई कर सके पड़े खोय बंदेवी आपनी जाद दी तबाई कर जान देना गुर्देव अमर्त बोल ने सत्गुरु किन्ने शिकारी कई वरी जम्दे खिरनु पकड़ के लेंदा है ओ खिरनु अपनी कार विच लेंदा है उन्हों अपनी कुलो चारा देन्दा है ओधी खुराक देन्दा है ते ओई खरन जड़ा है उस शिकारी दे कार चारा खुराक लेके ओधे म आपनी जात तेरी जात देजड़े खर्ण ने उनानु तु आपने पिछे लेके होने मैं ताई बिंती किती विद्या भी कई वरी आपनी जात दी तबाई दा कार्ण बन दीख शिकारी दा शिकाया सिखाया कोई खर्ण जंगल भी जान दा है ओ बाकी खर्णानु परभावत करके यूं कहलवां के प्रेर लिया उने अपने टांग नाल ओ खर्णा दी डार इस सिखाये कोई इस पड़े कोई खर्ण ते परुसा कर दीखे एदे पिछे डारा बना के तुर्पें दी प्यारे ओ ओ खर्ण जिननु शिकारी ने शिखाया है एदे वर्गे जिडे पिछे लाके आए ओ सिखे होई ने ओ ना कौल ओ पड़ाई ने जो शिकारी ने खर्ण नो सिखाय हर्ण अपने ते परुसा बनवाके पोले पाले अपने वर्गे खर्ण अपनी जाद दे खर्ण ओना नो शिकारी दे कारगे लेंदे पिछे आया नो परुसा ही ने के जिदे पिछे ऐसे लगगे हो बई मान खे जेड़ा सिखाया को या खरन खै ओ तां शिकारी दे कार चला जान दै ओ दे वास्ते दाना पठा शिकारी ने तियार रखे पर याद रखे ओ जेड़े सिखाये को ये ते प्रुसा करके चल पै जदो हरना दी डार शिकारी दे दर्वाजे ते आई ते शिकारी ने तीरा ते गोलिया नन्विन के रख देता महराज किन ने पढ़ाया को या खरन भी है पर अपनी जात दी तबाई करान वास्ते ओधी पढ़ाई ओधी नौलज अपने आनुमरवारी है दूसरी बिंति करा बाज है ए पंची है बाजने खरनू ता पकड़नी लेना बारन बाजने किसे जानवरनू ता पकड़ने बाज अकाश विच उड़न वाला एक पिरंदा एक पंची है पर उन्हें वी जदो पकड़ना है आपनी जात दे पिरंदे गी पकड़ने ने पंची ही पकड़ने ने बाज नो मी शिकारी ने सखाय है उन्हों मास दी बोटी रोई देंदा है रेश मी डोर नल उन्हों बन के रखे है कई वरीं कई शिकारी ता अपने बाज दे पैरा विच कुंगरूई सोने दे बन देंदें खेर मैं इस पासे ना जावां खुण ओ बाज जेड़ा मास दी बोटी खा खा के सखाया हुए है ओ बाज शिकारी ने उड़ाया बाज ओ तितर दे पिछे गया बटेरे दे पिछे गया उट दे खोई पिरंदे उस बाज ने चप्टा मार के अपने पैरा दे नौवां बिच ज खड़ ले खुण ओई तितर ओई बटेरा जा यूं कहला के जिदा शिकार शिकारी करना चांद है उस पंची नूँ जकड़ के शिकारी दे पैरामी सर्दता जखमी खोई तितर बटेरे नूँ शिकारी ने अपनी जीवदा सवाद बना लेया बाज नूं बोटी पादती य इस पड़ाईनों की करांगे जे बाज अपनी ही नसल दा कातक बन गया अपने वरगे प्रंद्यानों मरवान लग पया मेरे कहन तो मुराद क्योंके मैं विस्तार करके भी ए इस शलोक दे अर्थामल आउना चांदा देखो फिर है हर्न सखाया होवे अपनी जाद दे खर्न म परवाद इंदा पकड के शिकारी दे कार सर्द है ते मेरी बिंतिक है कि जदो कोई पड़या होया विदवान नौलज वाला विदवान सच एवे के ओ बई मान हो जाए ओ अपने कार अपना समाज खिमा करे ओ कई वरी पड़े खोय दे फैसले कौम लेवी बड़े वड़े का परवाह दे वरी यहात को जान देने जरी पड़ाई लालच वाले पासे चलिए माराच जी दे अम्रत बोल ने उठे वे उना पड़या नौल सचेट कर दें क्या कि हरना बाजा तैसिकदारा असी अर्थ कर चुके हरना बाजा तैसिकदारा इना पड़या नाँँn फंदी ल बाजा तैसिकदारा एना पड़या नाओ फान्दी लग्गी जात वहाइन अग्य नहीं थाओं सों पड़या सोपंडत भीना जिनी कमाना नाओ बाजी के दो ननन क Arnold लेक है एक गाल सों पड़या सोंडत भीना जिनी कमाना नाओ पहला धे जड अंदर जम्हें ता ऊपर होवें शाओं कैसे कमाल दी उधारन देती कि जेस बरिक्ष दियां जड़ां जमीन दे विच विक्सित ने जेस दियां जड़ां जमीन तो अनर्जी ले रहें ने उस बरिक्ष दे पते लोकानू शाँ दें देने उस बरिक्ष दे फुल लोकान दियां नेतरा नू परवावत कर देने उदे फाल रास देने जेस रोक दी जड जमीन विच होवे उदे फुल फाल पते ते शां लोकानी सार्थक है सच एवे जेस विदवान दे कोल दिमागी ताउरते ग्यान होवे पर सिन्ने विच रब दी रुखानियद दा खजाना होवे जड सीन्ने विच बंदगी दी ओवे ओदे बोल ओदी कलम ओदी संगत ओदी सोबत सच एवे के सब दे अंदर नू ठंड पादेन दीखे मैं इस तो अगली बिंती करा देखो कई वरी पड़े कोई विचार चर्चा कर देने बैसम बैसे विच पैजान देने कई वरी ता एथो ताक के शबदी गल करदे करदे कई वरी अपमान जनक शबदावली लिखन विच ते अपमान जनक शबदावली बोलन वाले पासे वितोर पेंदेने मैंनू याद खे के गुरु हर गुबिन सह महराज उनना दे पुवित्तर चर्णा दे विच एक गुर्मक प्यारे शिख पाई दरगाजी अंदेने सत्गुरु नू अकांत विच बिंती करदेने सचे पाथशा के कुज सिख ऐसे ने जड़े शबदी चर्चा शबदी विचार करदेया शबदी गल करदेया इकोदम करोद विचाजान देने गुशे विचा आजान देने, ते कैवरी आपस विच खरवी, रुखी, अपमान, जनक, शबदावली वर्तम तो शंकोच ने कर दे, महराज, छेवे गुर्देवदे बचन, मिरा ख्याल साधे विद्वानानू सबनू एज जेंच रखने चाहिए देने, महराज जी ने क्या पाई दरगाहा, चार तरांदी चर्चा है, दो तरांदी चर्चा सिखने करनी खै, पर दो तरांदी चर्चा दे नेडे, दो तरांदी चर्चा दे नेडे जिंद्गी चिपोल के कदी नी जाना, पाईदरगा पुछ देने माराज सणु एक किरपा करके दसो ओचार तरहंदी चरचा की खे सत गुरू गुरू हर्ग बिंद से माराज उतर भक्ष देने किने चार तरहंदी चरचा कै पहली खे वाद दूसरी खेत तीसरी खे जलब ते चोथी है वितंडा वाद और खेत चर्चा एस एक जिन्दगी चे रोज आना अपना है जदो मौका मिले पर जलप और वितंडा इस चर्चा नू अपनी जिन्दगी चे कदी निपोल के लिए उना पाई दरगा जी किन्ने माराज फिर किर्पा करके सानू एना दा खुलासा थोड़ा जा विस्तार कर देू सत्गुरु गुरु हर्ग बिन सह्व दे बोल सुन वाले ने किन्ने वाद चर्चा एक है ते मैं दूर तक बैठे जो दर्शक सरुते सुन रहने मैं अर्ज करांगा आशा की वार केवल नौलज वास्ते नखी आशा की वार एक जीवन जाच है आशा की वार एक करेक्टर है आशा की वार सिख दा एक करनी नामा है गुरु हार्ग बिन्द सहीब केंदे ने के पहली वाद चर्चा है के एक सिक शब्द पढ़ रहे है क्योंकि आपा इनू सिखी ते टुकाने का एक शब्द पढ़ दे रोज ए ए सैज पाठ कर दे नितनेम कर दे पर जेकर उनू समझ कोई नी ओशब्द पढ़ दे उनू समझ कोई नी ओनू शब्द पाव अर्थ नी समझम दे उनू इक काम करे उनू शब्द नू नोट कार लवे ते जदो कुई आपने तों ज्यादा स्यानप वाला गुर्मख जान मिले ओधे कोल जा के जेड़ा शब्द नहीं समझ पया उनू बिंती करके कैवीर पाईशयव गुर्मख जी आज शब्द मैं बड़ी बार पड़िया मैंनू इस शब्द बारे समझ कोई नी पई ते ओ जो समझाए अपने तों ज्यादा समझ वाला उसको निम्रता सहत बैठके समझ के उस शब्द नू अपनी जिंदगी विच कमाल है वाद चर्चादा अर्थ है आप स जेन विच बैठ जाए ते उस चीज नू अपनी कार विच आके अपनी करनी विच टाहल लवे मैं फिर बेंती करांगा पुछ दे असी मिया पर अज ज्यादा तर जड़े लोगां दे सवाल ने ओ दुझे दी नौलज नू परखन वास्ते ने दुझे दी विद्वता दा इ गांध चर्चा। दूसरी चर्चा हेत ए दो चर्चा सिर्फ सिखने करनी आनन। खेत दा अर्त के दो शिख पाठ कर देने बानी पड़ देने समझ ने पहिंदी पर दोन्हों इकटे खोंड संगत वीच बैठन आप इकठे होके अपने अपने ख?!क अपनी अपनी विचार अ आपने ज्यान दा अधान परदान करन। एक दुझे न दसन में नू आ समझ पई माराज किंदे ने इस चर्चा विच भी फैदा खुंदा है कई वरी दोना दे ज्यान दा जदो अधान परदान हुंदा है एक दा ज्यान दुझे दा शंका नविर्थ कर दिन दे ते दुझे द ग्यान दुजे दाशंका निविर्द कर दें दें माराज ने थे उदारन दिती के लगे जिमे एक दीवा बाल दाख है ओ दीवा चुफेरे ता दीवे को दोनों दीवे कठे रखे जान गुर्शिको दोमें दीवे एक दुझे दे थल्ले दा अंदकार भी खत्म कर देने एक दीवा सिर्फ दुझे नू चानन देन दे अपना हनेरा दूर नी कर सकदा पर दो दीवे आपस विच इकठे हो जान नेडे नेडे खोन ओ एक कुझे दी अग्यांता विचारां दे अदान परदान नल दूर होएगे ए दो चर्चा सिख विद्वान करन वाद चर्चा और खेत चर्चा तीसरी चर्चा है जलब ए निपोल के करनी ते चेते रखेओ आज कल सिखा मेंच पूरे जोर ते जलब चलता चारीख जलब चर्च दा अर्थ हुंद है कि आप इनना कुझ पड़े है बंदा कि अपने परवाना दा अपने खयालाता दा अपनी विचारता रादा पक पूरन दे ले अनेका परमान दे जाने अनेका तरादिया जुगतिया दसी जानिया अपनी गालनू परमाना समयत सिद करी जाना दूसरे न अपमानत करन्दे ले यह मेरी बosionतिय में शबद वर्तय अपमानत करन्दे ले ओधी खेठी करन्दे ले ओन्धे खान्दे ले दुजे दी खेठी करंदे ले परमान दे जाने सत्गुरु के दिने गुरु का सिक पोल के भी कदी जल्प चर्चा वाले पास है ना पवे ए नहीं करनी आप विचार करो पर किसे दी खेठी करंदे ले नहीं मैंनों याद है के शिरी गुरुनानक परकाश सोर्ज दे गुरुनानक परकाश गरंते करता जहां गुर परताप सोर्ज गरंत सी पढ़ने खां गरब गंजनी टीका पाईस है पाईस संतोक सिंग जी उना दे इस टीके दी इस गरंत दी शिरी मान पाईवीर सिंगुणाने जदो परचोल कीती टीका टक्पनी कीती जिथे दिसया मानमत खे ओथे नाल अपने विचार दे दे जिथे गुरुमत दे वरोदी कुई तात दिसया ओथे भी पाईवीर सिंगुणाने बड़ी डिटेल दे सैत उस गरंत दी टीका कारी व बिंती करांगा, इंसान इंसान है, पर उना ने पाईसाइब जी दे गरंट नू वाचन तो पहला एक पोथी लिखी, पाईसाइब दे जीवन बारे, इस गरंट चेखे किये, एक गरंट चेड़ी शब्दावली है, ओदे विचो ना दोनू पक खोल के रखे, मिलावट के में पही केडियां चेजां जेडियां ने ओ गुर्मत दे प्रती कूल ने, गुर्मत दे अनकूल ने, पर मैं ओदे विचो नू कटना जरूर सुनानी चानना, जिदे विचो नू कोई शिखन दी, बहुत वड़ी एक समगरी मिलेगी, पाईसाइब कैथर रेंदे ने, कैथर रे प्रमातमा ने एनानू कवता दा बड़ा बड़ा खुनर देता है, एक वरी कैथल पात राजा उदै सिंग दे कोल, एक बहुत ही ओच पाएं दा, ओच दर्जे दा विदवान पन देता है, उनू पता लगा, विचिक बड़ा बड़ा विदवान है, पर आपने आपनू ओ ब लवान किसे टांग नल ओधिनन मुलाकात करके अपनी विद्या तो जानू कराया, ते नाल एवी आपने वल्लों कह दिता कि मैं आप जी दे कभी मा कभी पाई संतोक शिंग नाल विद्या दे सबंद भी चर्चा करनी चाना, राजा उदा सिंग उनाने सविकार कर लिया, उन अनू संदेश पेश देता, के फलानी था तो एविद्या पंडित आये ने, ओत्वाडे नाल चर्चा करनी चान्देने, ओत्वाडे नाल संवादर चाना चान्देने, पाई संतोक शिंग नाने क्या, इक किरपा करियो, के चर्चा तो पहला, मैं ओननल पेट मुलाकात करनी जाना, ओ विद्वान पंडित गया, श्याने बंदे, थोड़े जए शबता तो ही पता लाज लेंदे ने इस बंदे दे कोल की है, पामा के साड़े लोग गलकें दे सन, के दस्तार, गुफतार, ते रफ्तार तो बंदा पहचाने आ जानदा है, ए पुराने शब्द संसादे बंदे दी दस्तार, ओदी बोली, ते ओदा चलन दा तरीका जेड़ा है, आज कर जेसी केजी जिन्नों केने असी बोडी लेंगवेच, बंदे दे शरीर दी लेंगवेच चो पता पचाने आ जानदा है, ओ विद्वान पंडत, 25-25 संतोक शिंग जिन्नों आ के मिले, 25 ने थो बंदे ने उस खौमेच जी रहा है, 25 संतोक शिंग उन्नों आपने वलों सोने दिया मोरा, सोने दे कड़े दे देते, ते नाल सतकार से एक शबदावली वरत के क्या, पंडत जी, मैं आप जी नल चर्चा नहीं करनी चानदा, ओ पंडत सब कुछ ले गया, पर एक ओदे कुल तलीम नी मिरनल चर्चा नहीं कर सकता, उन्ने राजा उदा सिंग नों जाके हंकार परी शबदावली चकिया, ठीके तवाड़ी रियास दा कभी है, पर ओ चर्चा करन तो इनकार कर गए ने, मैं गल मुकामा, पाई राजा उदा सिंग ने, पाई संतोक सिंग जी नों पुछा कि की तुछी चर्चा नहीं करनी चांदे, उन्नों तुछी सोना, बस्तर, कंगन आदक दे देते, पाई संतोक सिंग ने, ऐसी ता कोई गल ने, राजा उदा सिंग के ने, की तुछी ओदे ग्यान तो हार कबूल ले, पाई सिंग कि ने, हार जिता परमातमा दे खात जाए, ते ज्यान दा दाता भी परमेश्वर गुर्णानक सेबक है, ठीक है जो दे इच्छा है चर्चा करे, मैं ओधन चर्चा करनों त्यार हाँ, दे नियत हो गया, सोजवाद विद्वान इकठे हो गय, किनने जदो चर्चा शुरू होई, पाई संतोक सिंग दे बोला दा ओधे ज्यान दा, पंडत कोल कोई उतर ने से, कोच ही मिंटा विच, पाई संतोक सिंग जी दी उस विद्वता दे समने, उस विद्वान पंडत ने आपने गोडे टेक देते, शस्तर सर्च देते, जाईयों के लिए खार मान ले, जदो परेखोई दरबार विच, पंडत दी खार होई, ओ नमोशी नाल, पानी पानी हो गया, ओ दी नजर नीमी हो गई, कभी संतोक सिंग दी गल सुन वाली उस वेले, उना ने परी कोई सबा विच किया, कहने लगे राजन, सदकार योग, जितने बैठे संग, विद्वान, मित्रोब, के ए इंसान, ए विद्वान, कु पान दी खातर, इनू पैसे इनाम वगारा दे दिता सतकार कीता, मिनू पता से इने हार जाने, मैं नी साचान्दा, मैं गुरू का सिखां, के परेखोई दरबार विच ए अपमानतो वे, ए शर्म सारो वे, इनू नीमी पानी पै, क्योंके गुरू का रविचतर चर्चा ओ प पता सी के इस बंदेने खार जाने, ए खार के नमोशी भी जाएगा, तो मेरी जित किते खौमे दा कारण ना बन जाए। कहने लगे, मैं इस करके चर्चा नहीं करनी चानता, कैसे कमाल दी उदारने, कभी जीदे जीवन दी, मैं अर्ज किती चर्चा, वाद चर्चा, घेत च चर्चा सिख करे जल्प दी मैं परबाशा दस दिती के अपना पाक पूरी जाना दूसरे दे पाक नूँ खंडन करी जाना ए चर्चा परवान ने तीशरी जल्प तो बाद चौतिक है वितंडा वितंडा दा अर्थ के आप ज्यान कोई ने आप समझ कोई ने पर सच एवे के ब बंदा चगडालू बिर्ती नाल समझ कोई ने जान बुझ के अपनी अग्यान ता नाल किसे घ्यान नू कटी जै तरकनल कटी जै माराज किने वितंडा वादी चर्चा कदी भी परवान ने मैं ताहीं बिंती करांगा के गुरू कारविच पड़ाई बारे के आ गया के सत्ती सत्ती पहरी सत्त पड़ा के एनी क्या विद्यान निंदी है सत्ती पहरी सत्त पड़ा बैय पड़े आ पास माराज के तु विद्वान कोल बैठ सोजवान कोल बैठ पर उस पड़ाई नो तेरे पाप ते पौन दी समझ पह जै तेरी कोड दी पौन जी काट जाए उस पर जे सच एवे नाम तो भी ना फिर ओता किसे अर्थ ने हजूर दी इस पवित्तर शलोक दे आओ मेरे कैन तो मुराद मैं थोड़ा जाताँ विश्तार कीता गुरू का अंदर निमरता संजुगत परमेश्वर नल जोडन वाली ही तलीम नू सविकार कीता गया है जे विद्या पड़के सिर्व इनसान चाखमार्द है ऐसी विद्या नू सविकार ने कीता किया सत्गुरू गुरू नानक सहिव जी ने इस नौमी पाउडी नाल पहले शलोक विजो बक्षिश कीती एदी अरंबता है शलोक महला पहला इदापाव इस शलोक आद गुरू सत्गुरू गुरू नानक सहिव जी दा उचारन कीता है पहलिया इस पवित्तर शलो रुक दिये, ए तुका ने, पाड, पाड गड़ी、 लद्दियां है। इद आ पाथ असी जिदू करना, लद्दियां नहीं करना। पढ़ पढ़ गड़ी लदिया है जे कर किसे विदवान दियां पढ़ियां हुई यां किताबां इनियां ज्यादा होन के उस दे पढ़े कोई गरंथ पढ़ पढ़ मैं शब्द बरतांगा के जेड़े गरंथ ओ पढ़ रहे है जेड़ा पढ़ चुका है जेड़ा विचार रह है उहना पड़े खोई गरंत आदी गडियां अधस्तो पड़े यहां पड़े को गरंध गड़िएं कि पर एजाने मैं कोई रही सोचना आखर की дав्या कौल मेंत को हो जिद फड़े खोई गरंथ वीक अधस्केद आधस्ता हैं स네वे मिंदात साथ परियांद अर्थे परे जान, साथ लफज एदा अर्थ सौखा एव वेगा, के साथ चलनवाणा काबलावी सारा गरंथा नल परे आखो वे, फिर बिंती करा, पहला है पढ़ पढ़ गड़ी लद्धियां है, पढ़ पढ़ के बहल गड़ियां, खचरा, सारियां गड़ि गरंथा नल परे खोन, ते पढ़े कोई गरंथा नल, जिनना काफिलाख है, मालो उंट ने, ओभी कताबानल परे खोन, पढ़ पढ़ गड़ी लद्धियां, पढ़ पढ़ परियां साथ, पढ़ पढ़ बेड़ी पाईये, इत्थे पाट पाईये है, पाईये नहीं, पढ़ पड़ बेडी पाईये, बेडी दारत किष्थी नाव बोट के जदो विदवान ने दर्याँ पार करना होगे, क Korada आपता है किष्थी जासकता है, कई किष्थियां, कई नोकावा, कई बेडियां जेडियां ने ओ इस करके किरायते कितिया होन, के फ़लाने पंडत जी दे, गर आरे लिजाने ने इनना पड़िया हुए कि बेडियां दियां बेडियां गरंथां देनाल पर यां जान पड़ पड़ गड़ी लदियां पड़ पड़ पर यह साथ पड़ पड़ बेड़ी पाई यह ते अगला लवज बचन ने पड़ पड़ गड़ गड़ियां है खात इत् फिर स्यान लशनियों के पड़े कोई गरंथ गड़िया दा अर्थ कहियां ने एक कीते ने के गड़ दे ने खात लफज दे अर्थ कीते ने खता जा नीवापन तोया पर मैंनू थोड़ा जैस्ता अंगल बिंती करांगा के कुछ विद्वान सजना ने पड़ पड़ गड़िय परे जान गड़े जान गरंथ होते परे थिक अर्जख है गरंथ दो अपमानी किता जान दा इस तरह यह थे पड़ पड़ गड़ियां खात बड़ा चंगा होवे जेदे अर्थ इस टांगनल करिये जिवें पुरातन समय करांदे विच तै खानने खुन दे सां ते जेड़े कि मतां मेरे इना गरंथ थांदी किते कोई चोरी ना कर लवे एक गरंथ कोई मेरे चोरा के ना लए जाए महराज कितने इन्ने गरंथ पड़े खोन कि तेरे पड़े कोई गरंथा नाल सच एवे तेरे तै खाने तेरी बेसमेंट एक कताबां दे नाल पर ही खोवे इन्ने गर थोड़े ज़े देख लिए पड़ पड़ गड़ी लदियां पड़े कोई गरंथा नाल बेल गड़ियां लदियां जान पड़ पड़ परियां साथ पड़ पड़ के गरंथा नू काफले आंदे काफले सती जड़े न उना दे सिरते गरंथ होन पड़ पड़ बेड़ी पाई पड़े कोई गरंथा नाल बेड़ियां पर या जान पड़ पड़ गड़ियां है खात बेसमेंट तै खाने पड़े कोई गरंथा नल पर है जान पड़ियां है जेते बर्स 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 दा अर्थे साल के जिनने जिन्दगी दे साल विद्वान नू उमर आर्बला मिलिये उस स मारे दे सारे जड़े साल ने ओ कोई वी साल ऐसान हो वे जिस साल नौलच विद्धिया तलीम ना लेखोवे जिन्दगी दे पूरे साल सच एवे के ओ विद्धिया पढ़दा होवे हर साल ओ दा ग्यान होर वदी जाए अगे माराज के दे पढ़िये हैं जेते मास मास दा अर्थे मिखिना मंत के दे जिन्ने साल ने ओ वी विद्धिया पढ़दा भी जाण ते जिन्ने मिखिने ने ओ दी जिन्दगी दे ओ एक एक मिखिना वी विद्धिया दी पढ़ाई वे चीजा एना पढ़िया होगे साला साला दिमेंत, मिखिने मिखिने दिमेंत, पड़ियां जेते बर्स बर्स, पड़ियां जेते मास, अग्गे महराज किने पड़िया है, अग्गे सी पार्ट पड़िया है, ये थे ख़ए पड़िया है, पपा राडे नू ब्यारी, एडा एदे उते धुलामा, पइला पार स पपा राडे नुब्यारी एडा खाहे नुश्यारी ओगाए पड़ी यह है एते है पड़ी यह है कैवरी पाठ किरतनी यह आम बोलन वाले सिक पड़ी है शब्दी सारा वरती जाने एते महराज के दिने पड़ी है जेती आरजा जेती दारते जिन्नी आरजा दारते एज उमर आर्मला सत्ट गुरु कि दिनीग उमर बंदे दीखै सारी दी सारी उमर इनसान ने पढाही कीतीख ओए इन्हा पड्या ओए ते है पड़ी यह यह है इत पड़ी यह नि Tap फिर इती पाठा गया पड़िया है जेते सास पड़िया है जेते सास जेते दरते जिन्ने मी सास दा अर्थ करांगे स्वास सा इन्सान जिन्ने वी साल इंदे एक एक स्वास एदा पड़ाई दे विच तलीम दे विच विद्या दे विच ए बतीत होगे मैं फिर बिंती करांगा असी तत वस्तु एतो तक ता माराज जिने जिक्र कीता कि एस हाद तक कोई विदवान होवे एस हाद तक कोई पढ़िया होवे अखीरते माराज के लिए नानक लेख है एक गल लेख है दा अर्थ जिने थाएं पौने है जेडी परवान खोनी है कबूल खोनी है एक गल गल दा अर्थ वैसे बोल सी करने है गल बात भी वरतने है पर एथ एक गल दा अर्थ एक एलिए एक परमातमा दी सिफ दी गल एक परमातमा दी वडियाई दी गल एक परमातमा दे विर्द दी गल एक परमातमा दे जिकर दी गल यूं कहलवां एक गालदा अर्थ केवल गल्ला बातानी करना हालांके मारा इन्हें बाणी चेक एक फिरैक ने रेक करें गल्ला गल्ली किना ना पाया ये थे एक गालदा अर्थे सिम्रन जिन्हों बानी ने एक शब्द भी क्या है एक अखर भी क्या है जिमें सी गुरुदेवदा एक बचन पढ़ने हैं बेद कतेव सिम्रत बोव शास्त इन पड़ेयां मुक्तना होई एक अखर जो गुर्मक जाप है तिसकी निर्मल सोई एक गालदा पाव कला एक गालदा अर्थ नहीं के मैं रबदी कता कर रहा है एक गालदा अर्थ कहे एक परमातमा दा सिम्रन एक अखर महराज जिन्हें शब्द भरते हैं बेद पुरान सिम्रत सब सास्त इन पड़ेयां मुक्तना होई एक अखर जो गुर्मक जाप है तिसकी न रहे मल शोई इनुआ बाबा जिने बाणि वीचे भी शब्द भरते हैं एक शब्द मेरे प्राण बस्तखे मैं ताँ एक गाल एक शब्द एक अखर एदा अर्थ नाम सिम्रन लेखेविच पैनवाली गाल सिर परीपूर परमातमा दा सिम्रन कहे उदा नाम आखे मैं फिर अ उदे कुल अख्रांदी पर मारूंदी उदी बुद्धी तीखन हो जांदी याद रख्यों कई वरी सिमरन करन वाले नू गलां बातां मिच नगुरा बंदा तारकक बंदा नौलजवाडा बंदा दुनियावी तौरते समीदा में हराद ताख जिमें सातगुरू ने बानी चे है कि जो नगुरा बातां जाना है जिवें नगुरे बंदे नौ गला बहुत हो दियान ओ हर धर गया है प्रश्टी पर रब्द कारविच व प्रश्टिक है फिर थे अर्ज करा पगत कुल हो सकता है वकैबलरी एनी ना होवे कोश शब्द कोश ना ना होवे ते विदवान व एदे शब्द बड़े मांजे कोईन मैं बिंती करांगा एथो तक कि गुरू गरंस है विचता कबीर सहीव दे बोलने कि जेडा बंदा गला नाल असमानों मी तर तीते सट लेंदा है पर प्रमातमा दी बंदगी निकारदा एखो जै बंदे तो सदा डर की रहो उदे कोल गल जिमें सी शब्द पढ़ने आख हर जा सुनें ना हर गुन गामें बातन की असमान गिरामें ऐसे लोगन सियों क्या कई है जो प्रब की ये पगते बाह इतिनते सदा डराने रखी एक हो जै विदवाना दा सुबाख है ओ चाखमार दे निंद दे निके खेने चे आप न दे चुरूबर पानी ते निंदे जे गंगा आने आप कदी प्यासे दे मूच चुली पानी दी निपाई ते निंदे ओना दी करने जिन्ना ने पगी इर्थी गंगा पैदा कर दती हो मैं ये दे अर्थियों करांगा सटेज ते बैठके मैक दे सामने हर नू निंदी जाना किसे बंदे दा लियाज ना करना चेते रखे ओ दुनिया भी सब तो सवख है किसे नू अपमानत करना किसे दिन इंदिया करनी साथ गुरू कि जने एक गल गला बहुत ने बंदे कोल पर जे एक गल परमात्मा दा नाम चेते नहीं ते सच एवे एक गल तो बिणा कोई गल भी ले लेकेनी पयाँने क्योंकि सारे शलोक दा तत पास है और एका नानिक लेक है एक गल मैं अर्ज प्रमास हर एक गल está हर एक जार्व नामए इढ ہو ता एक कोगार्व यहां कि से लवां जिम्हसाहभि ने किया के जपो था एको नामा एक गाल सिर्फ एक गाल परमातमा हजूर ने किया जपो ता एको नामा अवर निराफल कामा जादियां गला करन दी था सिर्फ एक गाल समझ पहे जाए मैं अज बुले शादी रचना वाचर यासा ओदी रचना एक है ओदा सर लेके एक अलफ पड़ो छुटका राखे बाबा जी में एक गाल एक अखर एक शब्द केंदे ओदी रचना दियां चार के सत्रा ने एक अल्ला गुर्मत च नहीं सच एवे जेड़ा बंदा सिपिर्चुल्टी च रुहानियत ते शिकर ते पहुंचे ओशारे यांदी मत एको वेगी अग्यानी बंदे यांदी मत वाखवक हो सगदीये ज्यान वाले यांदीयां वाखवक मत तानी ताहीं तास प्राणे लोकानिक शब्द क्या सोश्यानिया एको मत मूर्क आप वापनी तुशी देखो बाबा फरीज सहब पांक पटन चने अयोधन पगत जैर देव जी बंगाल चने पगत कबीर सहब जी पगत रवदास सहब जी यूपी चने पगत तना जी राजस्तान चने पगत पीपा जी राजस्तान चने पगत नाम देव जी माराश्टर चने मैं का अर्ज करां किते किते बैठे पगत वो आज दी तरह टेली फून ता है नी संग आज दी तरह जड़ा अलेक्ट्रोनिक मीडिया है ये ता है नी सी पांक पटन बैठे फकीर दे बोल माराश्टर बैठे होई संत नाम देव जी दे बोल यूपी दी तर्तीते बैठे खालवान वाले पगत ता नाजी पगत पीपा जी दे बोल यूपी दी तर्तीते पगत कभीर सहिभ पगत रवदा सहिभ दे बोल पगत रामानांजी दे बोल इना सारे माँ पुर्खां दी बानी तुसी बढ़ देओ इना सारे यांदा इको माते पर मूर्ख बंदे नेडे नेडे बैठे होंते उना सारे यांदी मात वकरी वकरी होंदी स्याने दूरी ते बैठे हों उना दी अकल सच एवे मात इको होंदी मुर्ख पामें एक कारविच बेटें उन्ते सारे यां दी आप वापनी मातन दी ताहीं ता पराने लोग केंदे संग के सौ से आनिया एक को मत मुर्ख वापनी मैं खैर शब्द कहरे हैं एक गाल बुले ने शब्द लिखे आखे ओधी रचना खे बन हाफज बन हाफज खिफज कुरान करें शब्द बड़ा कमाल दें मैं चंगे लगे मैं ताम वरते ने थे एक गाल हाफजदार थे जिननों कुरान जबानी खिफज हो जाए ओधी लफज हाफज वरत दें बन हाफज खिफज कुरान करें पढ़ पढ़ के साफ जबान करें तू कुरान पढ़ लगे अपना मुं भी साफ करने उजो साजने जा यह कहले ओ कान्दी पवित्रता भी तेरे कपड़े पवित्र बन हापज खिफश कुरान करеं पढ़ पढ़ के साफ जबान करें फिर नियामत दे विच त्यांता रें नियामत दा अर्थ एक उन्दा बक्षिश एक नियामत दा अर्थ उन्दा तानप दा खजाना इसा मतलब बुल्ला कह रहे है कि तू हाफ़ज भी बढ़ गया है कुरान भी तेनू चेते वे जिनों बाबा जी ने क्या गड़ियां लदी बैठे पढ़ने वाले दूजी गल उन्हें क्या तू अपनी जबान भी पा करे तीजी गल अखा बंद करने दुआ कर ली मन तेड़ाता हलकारे दी तरह उन्हा लफज एक हलकारा भी वरते है हलकारे दा अर्तुन दा संदेश वाक इनु जजी में आपा पोस्ट मेंन कहने है हरकारा लफज भी वरते साँ ओ लिखदा है बन हापज खिफज कुरान करें पढ़ पढ़ के साब जुबान करें फिर नियामत देविच त्यांता रें मन फिर्दा जिओं हलकाराए एक अलफ पढ़ो शुट काराए प्यारे आएक अलफ केवल रबदा नाम की तेजापल है मैं एनु शिरीमान पाईवीर सिंगुना दी रचना चूँ नानक लेखा एक गाल खोर एक गाल तो बिणा सिम्रन तो बिणा चेते रखो पामे गुर्दोरे बैठा भी बंदा जिनियां मर्जी उकतियां जुकतियां परमान जाई जाए सिम्रन तो बिणा में ओ सारियां गला लेखेच नहीं पाईवीर सिंगुना दी रचना खै जी ग्यान ते अग्यान मैं फिर अर्ज कर देयां मैं इस कल्च नहीं बोर रही है कि विद्या दे वरोद विच क्यों कि अगला शलोक आप पर विचारांगे जदो ओ उन्हें लिख लिख पड़ेया तेता कड़ेया जिनना पड़ गया ओना करोज गया पाईवीर सिभ ने लिखिया है कि किछ जानेया आखेया जान लिता ये समझ पहेगी कुछ नौल जागी क्या मैंनू सब कुछ पता लग गया किछ जानेया आखेया जान लिता कोछ नाओं भी आपना बना लिता ते आन उस दे विच न रती रहा आले पोल दे विच टिका देता ये फिर सुने हो पाई सब्दी रचना जिदी गाल कर रहे है ओ दे चित्यान नहीं यूं मैं कवाँ सुखमनी सहभ मैं पहला शुरू कीता ते पड़ेया सिमराओं सिमर सिमर सुख पामूं गुरु अरजुन सहभ के दिन पर की मैं सिमरेया जो पड़ेया हो दे चित्यान नहीं असी जाप शुरू कीता ते बचन शुरू होया जाप आद साच जुगाद साच है पी साच नान को सी पी साच पर पड़ेया कोई पड़ेया त्यान नी दिता भी जपना मी खै असी रोज पड़ दिता ए मान प्यारेया तू सदा साच समाले पढ़ेया जरूर पर उनु समालेया ना मैं फिर बेंती करांगा के बंदा पढ़दा खे पर जो पढ़ेया ओदिच त्यान देए त्यान विच जीवन पैदा हुएगा ताई पैशव लिख देने किछ जानेया आख्या जान लिता कुछ नाओं भी अपना बना लिता त्यान उस देविच न रती रहा आले पोल देविच टिकादता जदो बैसोवे खोरखों में चखना चाक जदो बैसोवे उदो कथा करनी जदो बैसोवे इकको कथा करनी उदो ग्यान दा तोलवे जा देता ओ लोको इस ग्यान नलो अग्यान चंगा लगातार जेत्यान लगा देता गुरु नानक साहिब के देने तेरे पड़े कोई गरंथां दे ऊट, गड़ियां, बेड़ियां, तैखाने, परे खोन एदे विच समेंदा जिकर भी कर देता, के तेरी जिन्दगी दे साल, तेरी उमर, तेरे सवाश, एक एक देन, तेरा उस पड़ाईच बद तब दील होवे, जब बीतिया होवे, जे परमातमा दा नाम नानक लेख है, एक गल, खोर खौम है, चक्छना चाक में थोड़ा जया, क्योंके गल थोड़ी जी कलियर हो जाए, मैंक शब्द वरते है, नानक लेख है, एक गल, खोर खौम है, चक्छना चाक, कई बरी, अशी देखने हैं, गुरु का रविच किर्तन हो रहे हैं, मैं इनु चाकला पज नहीं बरता हैंगा, वैं गुरु जी, निम्रता सैथ, केड नहीं लोकां दे ख्याल उच्च खंदेने, पर उना दा जीवन उच्चा नी खंदा, फिर ते आननल सुनेओ, ख्याल दी उच्च ताई, ते सूर्थ दी उच्चताई, जयं इओ कह लोआ जीवन दी उच्चताई, दोना जे फर्क हैं, पाई गुर्दास सहंब दी करचना है उस विचोना ने कईवरी धुनियावी तवरते जड़े उच्चे लग देने उपद्वी करके उच्चे खोन विद्या करके उच्चे खोन ग्यान करके उच्चे खोन अकार करके उच्चे खोन जे ओना लोक कांदा जीवन देखो ते कई वरी नराश्ता पले पहिं दीखे हर उच्ची चीजदार थे नहीं के ओधी बहुत वड़ी कीमतों गुणानल पर पूर्ख है पैसब ने को दारंद देती है कई लोक जपनी माला आदक जड़ी ओजाप देन ओन माला जड़ो पुरुई जानदी ओधे निके-निके मन के तागेच पुरुण देजा पर एक मन का जड़ा है ओनू मेरू मन का के इनुद怖 तो बड़ा हुं दे ओ माला बेशिक्र हुति हुं देश सब तो उच्चा हर मन के दे ऊपर हाथ राख के कोई राम केंद है चलो साधे सिख माला शब्द वर्द या वह गुरू केंद या कोई मूल मंतर पढ़ दे उज मैं बिंती कर देंगा के माला किना चंगा होए गुर्बानी केंद ये तेरी जबान गी माला बंग जाए कभीर सहीब ने क्या कभीर मेरी सिमरनी रसना उपर राम आद जो गादी सगल पगत तांको सुख विशराम चलो खेर माला दे एक एक मन के नू क्यों कैसी पाई सहीब दी रचना चो उदार ले रहे इक मन के नू हाथे च पढ़या मौती नू ते वेह गुरू शब्द के आगा राम केअ अल्ला केअं पर जेड़ा शरूमनी मन का है जिनू मेरू क्या जानदै ओ दे उत्ते हाथ राख के कदी किसे ने राम नी क्या कदी किसे ने ब्लादू निक्या यूं कहला वैगरू शबद क्योंके बाकी सारे मनके जिड़े ने ओ राम नाम दी गिंतीच आ जान देने पर जिड़ा सब तो उपर मनका है मेरू मनका ओ कदी गिंतीच नहीं आया याद रखे ओ जिड़ा सब तो उच्च है ओ लेखेच नहीं मैं इस तोकते परमान टुकाना चानना नानक लेख एक गल खोर खों में चखना चाख सारे मोती गिंतीच आ गए उना दी गिंतीच राम नाम क्या गया वैगरू क्या गया दो केश चीज दा जिड़ा सब तो शरोमनी मनका है ओ गिंतीच नहीं आया जिमें माला दा शरोमनी मनका उच्चा मनका गिंतीच नहीं आउंदा कई वरी उच्चियां कताबां लिखन वाला उच्चे बोल बोलन वाला उच्चे खयाल देन वाला उच्चे उच्चे गरंता नो पढ़न वाला याद रखेो रब दी दरगाच केई बंदा ओ लेखे विच उंदा ही ने ओ गिंतीच ने उंदा मेरू उच्चा पर गिंतीच ने दूजी बेंती करांगा सब तो उच्ची उड़ारी इल बड़ी उच्ची उड़ दी कबूतर कां तोते इननों सब तो जादा उच्ची जेड़ी है ओ इल दी उड़ारी है पर कदी तुछ देखो इनी उच्ची उड़ के इल की ओधा अंदर कदी उच्चा होए है असमांच उच्ची उड़ दीए पर ऋधी नजर तरतीटे पेखो hoop मरेः खो पश्चवां दे पिंजर चि रहिं दी मरेः खोब पश्चवां दे पिंजर ते आके ठा करके कि ते कोई पन्ची कोई चीज मरा भ़ोय आ प्याद होए इल ओधे ते आके बेज़ दी उड़ारी बड़ी उच्चीए पर बिर्ती बड़ी नीमिक है याद रखे हो कई वरी ग्यान दियां गला उचियां उदियांने बंदियां दियां बिर्तियां बड़ीयां नीमियां उदियांने पहली उधारंदिती पाई सहब ने मेरू मन के दी दूजी उधारंदिती इल दी तीशरी जिनने भी बनासपती दे पेडे ने एदे विच्चो सिम्मल सब तो उच्चा बड़ा उच्चा मानने असी सब तो उच्चा ते नी चलो बड़ा उच्चा है हुण सिम्मल उदा अकार भी बड़ा फैला भी बड़ा है पर इन्ना उच्चे खोनदा की फैदा ओदे कुल आया होया हर पंची जड़ा ओ निराश जानदा है ओदे पत्यांच ओदे फोलते फल किसे कम नी पामा के बाबा जी ने बानी विचे क्या भी ये ये बचना उना में ये सिंबल रुक सरायरा अत दीरग अत मुच ओए जे आवैं आशकर जाहे निराशे कित फिर बिंति करा सिंबल उच्चे पर फाल निकम्मेने इल ओटदी उच्ची ये पर बिर्ती बड़ी गंदी ये मेरू मन का उच्चे पर सिंबरन विच गिंती विच नियोंदा इस से तरह जेड़ा विदवान लेक भी सकदा होवे बोल भी सकदा होवे गरंत भी पड़े कोण कोई गौन वाला होवे बजाउन वाला होवे वख्यान करन वाला होवे प्यारे हो जे ओदे ख्याल उच्चे ने पर जीवन उच्चा नगी ओदी खालत इस से तरह जिमें मेरू मन का जिमें इल ते जिमें सिंबल दा रुक पाई सब ने लिखिया खै जैसे माला मेर पोईत सब उपर कै सिमरन संख्या मैना आवत बढाई कै जैसे बिर्खन बिकै पेकिया सिंबल उचो नेफल पयोसो अत अदकाई कै जैसे चील पंचियन में उड़त आकाश चारी खेरे मृत पिंजरन उची मत पाई कै तैसे गाए बो बजाए बो शब्दने गाए बो बजाए बो सनाए बोना तस कशू तस गुर उपदेश बिन त्रेग चतराई कै गुर उपदेश बिन नानक लेख है एक गाल सिर्व एक गाल प्रमातमा दा सत्गुरु ने क्या तू गरंथ पड़ कौन कहिंदा तू ना पड़ पर तू ना नो मांता सही हंकार चना ले जिमें असी पाठ करने बानीच तर्मगरंथा दा जिकर हुंदा असी पाठ करने है सिम्रत बेद पुरान पुकारन पोथियां एक गाल लेखे चेक है सिम्रत बेद पुरान पुकारन पोथियां नाम बिना सब कूड गाली खोचियां महराज जी ने शब्द वरतियां बहुत शास्तर बहुत शिमरती पेखे सर्बटन ओल पूज सनाई घरहरे नानक नाम अमोल जहां सत्गुरा ने अमरत बानीच बख्षिश कर दिया किया कहले लगे पाई सजनों क्या पढ़ियां क्या गुनियां क्या बेद पुरान ना सुन पड़े सुने क्या होई जो सैज ना मिले उस होई हरका नाम ना जबस गवारा एक गल हरका नाम ना जबस गवारा क्या सोचें बारंग बारा अंधियार है दीपक चाहिए एक बस्त अगोचर लई है मैं अर्ज करां कि दीवे दीवे दी कथा करके चानन हो जाएगा दिवेदी फोटो लाके हने रेच चानन हो जाएगा दिवा बाला अगिते चानन होने है गुरू ने ता बानीच एक है के जी में तेल, बती, अगनल दिवा भालद है सचे वित तर्म गरंत पढ़न वालिया आते दसां के गरंत पढ़के भी अंदर दिवा बालदा है इत्थे क नामना जबस गवारा नानक लेख है एक गल हर का नामना जबस गवारा कया सोचें बारंग बारा अंधियार है दीपक चाहिए एक बस्त अगोचर लई है जे नाम दा दीवा बल गया बस्त अगोचर पाई काट दीपक रहा समाई फिर बिंती करांगा श्री गुरु गरन पुरान कमाई है एथे कला पड़ी है नहीं कमाई है एदार तु प्रैक्टिकल तौरते नूँ जी एक गाल नूँ समझ पोती पुरान कमाई है पहवटी एतन पाई है सच बुजन आन जलाई है तेरे कुल सिमर्णों वे एद धीवा भले इस सारे नौमी पौडी दे पहले शल जा अधियात्म कतादी बार मुकी तलीम जितनी मर्जी होवे सिमर्ण तो बिना पार उताराने के बाबाजी ने क्या तेरे पड़े कोई गरंथा नाल किष्टिया परिया जान तेरे जिन्नेवी जिन्दगी दे साल ने हर बर्स बर्स तु बंद गार्ण जिन्दगी कीती होवे तो ये महराज के जिन्नी उमर खै जिन्ने सवासने सारे पड़े खोन पर अखीरते क्या पड़िये जेती आरजा पड़िये जेती सास नानक लेख्धै एक गल एक प्रमातमा दा सिमरन ओधी बंदगी घी लेख्धै वीचे शिमर्ण तो बिना खोर ख लेखे विच खे, आओ, मैं कांगा पड़ो जरूर, सिख विद्वानों वेगा, ते ताहीं तां अर्थ करेगा, पाई देशा सिंग दे, रहत ना में नल में समापती करना, ओकिंद ने, गुर्म की अखर जेते खें पाई, सिख सिख ते सिख जाई, जेड़ी गुर्म की अखर ने, एवी सिखो, होर भी जनी विद्वाइख है, उन वद्वात तार्न करिये, पर ओई विद्वाइख सार्तक, जिड़ा, सत्गरू ने क्या ओदे समापती, अकल ए ना आखिया, अकल गवाईया बाद, बस एदन समापती, नानक लेक है एक गल, ओगी अकल सार्तक है, जिस अकलनल साइद यादावे, जिस अकलनल चगड़ी पाई जानेने, बखेडी खड़ी जानेने, जित्थे जाना संगत विच पाड़ पाई जाना, जित्थे जाना गुर्दवारे तोड़ी जाने, तोड़न दा मतलव संगत विच पाटक पादेना, अकल ए ना आखिया, अकल वाद वाद वीश अकल चली जाए काँ ता फैदा अकली साहेब शेवी है अकली पाईय है मान अकली पढ के भूझी है नानक लेख है एक गल अकल नाल उस परमात्मान न पढ विद्या ले पर उन्यों समझ तेरे अंदर जोत बलब हुए अकली पढ़ के बुजिये अकली कीजए दान एदारते जेड़ा तू अकल विचो पड़े है समझ पहेगी दूजे नुई दान कर दूजे नुई वन्ड नान का आक है राहे हो खोर गला शैतान बाकी सब शैतानियत के जे परमातमा दा नाम चीते ने इस सारे नौवी पावडी दे पहले शलोक दा तत एवे के नान का लेख है एक गल खोर खौमे चखना चाख वाह गुरुजी का खालशा वाह गुरुजी के बड़े